फ्रेंड्स क्वेश्चन देखते हैं। Construct a parallelogram ABCD in which diagonal AC equal to 3.8 centimeter and diagonal BD equal to 4.6 centimeter and angle between AC and BD is 60 degree. देखो क्या करना है, सबसे पहले पार्लेलोग्राम के बारे में जान लेते हैं, देन इस क्वेश्चन के बारे में, क्वेश्चन के बारे में कुछ जानेंगे, देन उसको सॉल्व करेंगे और एक पार्लेलोग्राम कंस्ट्रक्ट करेंगे। देखो इतना तो हम लोग को सबको पता है कि पार्लेलोग्राम की जो अपोजिट साइड होता है इक्वल एंड पार्लेल होता है, ठीक है, और इसके जो डायगोनल होते हैं एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। डैट मीन्स देखो समझो, मान लेते हैं अभी रफ ऐसे बना रहे हैं, ठीक है, ये क्या है, पार्लेलोग्राम है ना, तो इसका नेमिंग कर लेते हैं ए बी सी डी हो गया, तो यह आपका ए सी हो गया और यह आपका बी डी हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि ये डायगोनल जो होते हैं एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तो देख लेते हैं, देखो मान लेते हैं सपोज ए सी डायगोनल है, ठीक है, ए सी डायगोनल है, ये ए सी डायगोनल जो है वह बी डी डायगोनल को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, बाइसेक्ट करता है। मान लेते हैं जीरो वहाँ पर ओ पॉइंट है, तो that means A C diagonal जो है वह बी डी डायगोनल को टू इक्वल पार्ट में बांट देता है। इसका मतलब है B O, B O equal होगा डी ओ के, इक्वल होगा डी ओ के। सिमिलरली जो है उसी तरह जैसे ए, ए सी डायगोनल जो है बी डी डायगोनल को टू इक्वल पार्ट में बांट दिया, उसी तरह जो है बी डी डायगोनल जो है ए सी डायगोनल को भी बी डी डायगोनल जो है, बी डी डायगोनल जो है आपका, अब ए सी डायगोनल जो है ए सी नो ए सी पहले डायगोनल, अब बी डी डायगोनल जो है वो अभी क्या करेगा, ए सी डायगोनल को टू इक्वल पार्ट में बांट देगा, A C diagonal, that means A O equal हो जाए सी ओ के, ठीक है, समझ रहे हो कि इसका मतलब यही होता है कि प्रत्येक जो इसमें जो होता है जैसे ए सी आपका डायगोनल है वो बी डी, बी डी को टू इक्वल पार्ट में बांट देगा, उस तरह बी डी जो है ए सी को टू इक्वल पार्ट में बांट देगा, ठीक है, इतना समझ गए। लेकिन आपके क्वेश्चन में दिया है कि ए सी डायगोनल और बी डी डायगोनल के जो बीच में जो एंगल बन रहा है वह कितना है, 60 डिग्री का है। बस आपको इतने दिया है कि दो डायगोनल दिया है और उसके बीच में एंगल कितना दिया है, 60 दिया है। तो देखो इधर आओ, इधर समझो समझो समझो। तो इसका सबसे पहले रफ स्केच तैयार करते हैं। तो देखो मान लेते हैं कि हमारा ये क्या है, ए सी डायगोनल, समझना ए सी डायगोनल है जिसकी लेंथ कितना है 3.8 है, ठीक है, मान लेते हैं यहाँ पे लिख देते हैं 3.8 सेंटीमीटर, समझना 3.8 सेंटीमीटर है। और इस पे जो होता है कहीं बी डी डायगोनल आएगा, आएगा ना, देखो ए सी diagonal B D diagonal, तो बी डी डायगोनल जो है क्या करेगा, ए सी डायगोनल को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दे। समझना मेरे कुछ मैं क्या बोल रहा हूँ। तो इसका मतलब जो है हमें जो है ए सी का एक क्या फाइंड आउट करना है, मिड पॉइंट फाइंड आउट करना है। तो ए सी लाइन सेगमेंट को मिड पॉइंट मतलब उसको बाइसेक्ट कर देना है, मतलब मिड पॉइंट कहाँ होगा, तो हम क्या करेंगे, ए को एज अ सेंटर लेके AC लेंथ के हाफ से ज़्यादा, AC जितना लेंथ होगा उसके हाफ से ज़्यादा का हम क्या करेंगे, एक रेडियस लेके ऊपर की तरफ कट करेंगे और एक नीचे की तरफ कट करेंगे। उसी तरह सिमिलरली जो सी को एज सेंटर लेके, सी को एज सेंटर लेके हम क्या करेंगे, हाफ से ज़्यादा एक ऊपर कट करेंगे और एक नीचे मानते हैं कट करेंगे। तो जहाँ पे दोनों इंटरसेक्ट हुआ, दोनों पॉइंट को मिलाएंगे तो जहाँ पे इस यह परपेंडिकुलर लाइन जो है इस AC डायगोनल को इंटरसेक्ट करेगा वह पॉइंट हमारा क्या हो जाएगा, मिड पॉइंट हो जाएगा इसी का। जब मिड पॉइंट मिल जाएगा तो हम क्या करेंगे, ये मिड पॉइंट मान लेते मिल गया तो इस पे क्या करेंगे, कंपास रख के 60 डिग्री है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंपास यहाँ पे 60 डिग्री फॉर्म करेंगे। और मान लेते हैं हमारा 60 डिग्री यहाँ पे रहता है, यह हमारा डायगोनल AC, तो इसको पीछे की तरफ बैक पे भी एक्सटेंड करेंगे, ठीक है। तो देखो आपको पहले बताए थे कि आपका डायगोनल जो है, दोनों डायगोनल जो होता है, डायगोनल एक दूसरे को क्या करता है, बाइसेक्ट करता है। इसका मतलब ये 3.8 था तो ये कितना हो जाएगा 1.9, ये भी 1.9 हो जाएगा, ठीक है। तो और तो ये AC हो गया, तो आपका BD कितना हो, BD आपका 4.3 है, इसका मतलब इधर आपको 2.3 इधर 2.3 इधर, तो क्या करोगे, इस O को एज सेंटर लेके 2.3, 2.3 सेंटीमीटर रेडियस लेके एक आर्क ऊपर कट करोगे, नीचे कट करोगे, जहां कट होगा तो मान लेते हैं आपका ये बी मिल गया तो ये आपका डी होगा, और सारे पॉइंट को ज्वाइन कर दोगे, सभी पॉइंट को जो होता है ज्वाइन कर दोगे, तो आपका क्या हो जाएगा, एक parallelogram तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं इसके एक्चुअल डाटा के साथ हम इसका कंस्ट्रक्शन करने, ठीक है। तो आप तो जान गए, तो सबसे पहले AC ड्रॉ करते हैं। AC कितना है, AC आपने देखा 3.8 है, ठीक है। AC जो है 3.8 है, AC जो 3.8 है, 3 पॉइंट कितना है, 3.8 नो AC, हाँ 3.8 है, ठीक है। तो ये मान लेते हैं हमारा AC डायगोनल है, ए और सी है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, AC का मिड पॉइंट निकालना है। तो मिड पॉइंट निकालने के लिए क्या करेंगे, इसका, इसको बाइसेक्ट करेंगे, जैसे आपको बताया था बाइसेक्ट। तो हम क्या करेंगे, AC से ज़्यादा, AC के हाफ से ज़्यादा लेंगे, ठीक है। मान लेते हैं AC का हाफ से ज़्यादा हो गया, ठीक है, इतना ले लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, ए को एज सेंटर लेके ऊपर की तरफ एक आर्क कट करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे सेंटर लेके ऊपर की तरफ आर्क कट करेंगे, नीचे भी इसको सेंटर लेके आर्क कट करेंगे और इधर से ए को भी, ठीक है। तो देखो ये दोनों पॉइंट जो आपका क्रिएट हुआ, तो दोनों पॉइंट को जब आप लाइन सेगमेंट ज्वाइन करोगे, जहाँ पे इस पे कट होगा, देखो यहाँ पे कट हो रहा है, यहाँ पे कट हो रहा है, इसका मतलब जो है यह AC का मिड पॉइंट है, ठीक है, AC का मिड पॉइंट है। तो यह मान लेते हैं हमारा O हो गया। तो AC डायगोनल, इस पे कहीं BD डायगोनल आएगा, तो AC डायगोनल और BD डायगोनल के बीच में कितना एंगल है, 60 डिग्री। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे 60 डिग्री एंगल फॉर्म करेंगे, ठीक है। तो अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग जो होता है हम एक रेडियस सेटअप करेंगे, ठीक है। मान लेते हैं हमारा ये रेडियस है, तो O को एज ए सेंटर लेके, O को एज ए सेंटर लेके, O को ओ को एज ए सेंटर ले लिए। अब इसको क्या करना है, अब जहाँ पे इस लाइन सेगमेंट यहाँ पे कट हुआ है तो इसको जो होता है क्या करेंगे, इसको जो होता है एज ए सेंटर लेकर फिर एक आर्क कट करेंगे। तो जहाँ पे कट हुआ है, मान लेते हैं यहाँ पे कट हुआ है, तो इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो हमारा क्या मिल जाएगा, BD मिलेगा। अब देखो, तो देखो मान लेते हैं, ठीक है, आगे तक एक्सटेंड कर दिया। अब देखना है कि आपका इसमें देखो बी आपका, आपका इस लाइन के आगे है और सी जो होता है इस लाइन के बी है डी है, ठीक है, बी जो है ओ के आगे है और डी जो होता है इसके पीछे है। तो इसका मतलब जो है, तो ये कितना हो गया, देखो टोटल कितना था आपका, था 3.8 था। तो इसको जो BD डायगोनल जो है AC diagonal two equal part में डिवाइड कर दे रहा है, इसका मतलब ये आपका हो गया 1.9, ये भी 1.9 हो गया। और यहाँ पे कहीं बी ऊपर होगा डी कहीं नीचे होगा, तो AC डायगोनल भी क्या कर रहा है, BD डायगोनल को टू इक्वल पार्ट में बांट दे रहा है। इसका मतलब जो है ये भी टू पॉइंट, ये कितना होगा 2.3 ये भी होगा, 2.3 ये भी होगा। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे कि ओ को एज सेंटर लेके 2.3 सेंटीमीटर रेडियस लेके ऊपर की तरफ कट करेंगे और फिर नीचे की तरफ कट करेंगे। जहां पे कट होगा तो वह हमारा क्या हो जाएगा, वही हमारा बी एंड डी होगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्या करें, two point three, two point three, ठीक है, देखो 2.3 पे है ना, तो हम क्या करेंगे, ओ को एज ए सेंटर लेके हम ऊपर 2.3 सेंटीमीटर ऊपर कट करेंगे और एक नीचे कट करेंगे, ठीक है। तो ये भी हमारा 2.3 हो गया, 2.3, ये भी हमारा 2.3 हो गया, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, 2.3, तो एक यहाँ पे कट हुआ, एक यहाँ पे कट हुआ है, तो यह हमारा बी हो गया और यह हमारा डी हो गया। अब क्या करेंगे, इस सबको ज्वाइन कर दे, क्योंकि आप जानते हो पैरेललोग्राम के टोटल कितने एंड पॉइंट होते हैं, 4 एंड पॉइंट है, 4 वर्टेक्स होते हैं, तो 4 का 4 वर्टेक्स आपका मिल गया, तो इस सबको ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। तो आपका एक यह हो गया, एंड देन अब ए बी को ज्वाइन कर देता हूँ और आपका ए सी को और देन BD को, ए सॉरी आपका सी डी को। तो देखो आपका यही पैरेललोग्राम मिला, एक आपका डायगोनल कौन था, एक डायगोनल था आपका BD, दूसरा था ए सी हो गया, आपका पैरेललोग्राम कंस्ट्रक्ट हो गया। और इसके बीच में एंगल कितना है, 60 डिग्री का है, ओके। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छे लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा और ज़्यादा आपको वीडियो प्रोवाइड करने के लिए। Thank you friends.